हेलो दोस्तों, नमस्ते, सुप्रभात, जय Shri Krishna, Radhe Radhe, my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ आपके पार्टनर की आज सुबह की एनर्जी, आज सुबह आपके पार्टनर क्या महसूस कर रहे हैं, आपके लिए उनका मूड कैसा है और वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो बिल्कुल रिलैक्स हो जाए और इंटेंशन सही रखें। आपके पर्सन की एनर्जी आपको लेकर, चलिए कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं, male female married and married सबके लिए, ठीक है। तो चलिए रिलैक्स हो जाइए और अपने पर्सन के बारे में यहाँ सोचिए। कलेक्टिव रीडिंग है बाबू, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, male female married and married सबके लिए है। तो वीडियो को ध्यान से सुनना है और जितनी भी एनर्जी रेजोनेट होती है बाबू उतना लेना है, बाकी को जाने देना है। लेकिन अपनी value, self respect and self love जरूर करना है, यानी कि अपनी वैल्यू वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। Passionate new start bottom the deck से है। पास्ट लाइफ कनेक्शन यानी past life relationship. I want to kiss you, I want you kiss you, you are my other half. Finance को लेकर थोड़ा स्ट्रेस ले रहे हैं, ठीक है। आगे मैं देखती हूँ कि फाइनेंस को लेकर स्ट्रेस है तो आगे क्या कुछ होने वाला है। I miss you every day, I want you and I need you, ठीक है, ठीक है। शांति ढूंढ रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, हम्म, आप उनकी एंजल हो, यानी कि कहीं ना कहीं आपसे कुछ हेल्प लेने की कोशिश कर रही है, ठीक है। मेंटली, फिजिकली एंड फाइनेंशियली दो सब कुछ कंफ्यूज्ड। पेरेंट्स इश्यू, पेरेंट्स को मना रहे हैं आपके partner, compromise, fighting, legal issue. देखिए लीगल इश्यू कह सकते हो, हर के लाइफ में लीगल इश्यू अलग-अलग हो सकते हैं। किसी को प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, किस-, किसी को लोन वगैरह लिया है, या किसी ने किसी को फंसाया है, या फिर डिवोर्स से, अ, प्रॉपर्टी और डिवोर्स से रिलेटेड भी लीगल इशू चल रहा है, यानी कि फाइटिंग की एनर्जी भी है, नो नथिंगनेस। तो देखिए आपके पार्टनर की भी एनर्जी है कि आपके पार्टनर जो भी हैं, मेल हो फीमेल हो, भले ही अपने पार्टनर को रिस्पेक्ट करते हैं, प्यार करते हैं, तो वो आपको भी करते हैं। लेकिन यहाँ पे दिख रहा है कि हो सकता है कि आपको लेकर रिश्ते में एक बैलेंस नहीं आ रहा है, ठीक है, और इशू पेरेंट्स भी आ रहे हैं या लीगल इशू आ रहा है। तो लीगल इशू पेरेंट्स इशू के बीच में आप लोग का रिलेशनशिप ना बैलेंस नहीं हो पा रहा है, है ना।
लेकिन ये रिश्ता स्ट्रांग है, वो फील कर रहे हैं, वो कहना चाहते हैं क्योंकि past life connection, you are my other half. लेकिन उनको ऐसा फील हो रहा है कि आपसे पीस और शांति सुकून मिलता है, तो कहीं ना कहीं हमारा पास्ट लाइफ कनेक्शन है, यानी कि कुछ इनको ऐसा अनुभव होता है, ये आपसे कहे या ना कहें, लेकिन थॉट्स में वो बातें आते रहती। आखिर ऐसा क्यों? हो सकता है कि आप लोग में लीगल इशू भी चल रहा हो, हो सकता है कि आप लोग रिलेशनशिप में कोई आपके लाइफ में या उनके लाइफ में कोई दो लोग हैं, दो ऑप्शंस हो सकते हैं, ये आपके तरफ हो चाहे वो आप उनके तरफ हो, वहाँ कंफ्यूज हैं, फिर भी वो आपको इतना प्यार करते हैं, ऐसा क्यों वो सोच रहे हैं। रही बात पेरेंट्स को लेकर, तो यहाँ पे लीगल इशू भी है और फाइटिंग भी है। तो यहाँ कुछ पेरेंट्स भी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं जहाँ उनसे भी फाइटिंग हो रही है, और ये पर्सन आपको लॉयलिटी शो करना चाहते हैं कि मैं आपके लिए बहुत ईमानदार हूँ, बहुत प्यार करता हूँ, मैं खुश नहीं हूँ, कहना चाहते हैं। वो आपसे बेहद प्यार करते हैं और वो आपसे मिलना चाहते हैं, वो आपसे बात करना चाहते हैं, अपनी खुशी, अपने प्यार, अपने पीस को ढूंढ रहे हैं, ठीक है। देखिए उनके मन में कुछ ऐसी बातें हैं जो शायद पेरेंट्स से रिलेटेड है। मुझे नहीं लगता है कि ये पूरी तरह ये पर्सन आपको बताते हैं कि उनसे फाइटिंग चल रही है या किसी प्रकार का उनसे प्रॉब्लम चल रहा है प्रॉपर्टी को लेकर या फिर डिवोर्स को लेकर या आप दोनों को अलग करने की साजिश या फिर आप दोनों को एक ना होने की साजिश, कुछ इस तरह के प्रॉब्लम्स। तो ये कॉम्प्रोमाइज़ की एनर्जी है ना जो वो चाहते हैं बट इनके पेरेंट्स नहीं चाहते हैं, और यहाँ पे फाइटिंग भी हो रही है, ठीक है। तो देखिए इस पर्सन के अंदर नो नथिंगनेस की एनर्जी है, तो कहीं ना कहीं एक सुनापन, एक अकेलापन है और वो आपसे प्यार करते हैं और उनकी ज़िंदगी में आपकी वैल्यू है। वैसे भी कह रहे हैं मैं हर पल, हर दिन, हर वक्त, हर रोज तुम्हें मिस करता हूँ या करती हूँ। I want to kiss you, I want you and I need you, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। और आपको हो सकता है उनकी चाहत है प्यार करना, हक करना, किस करना या आपसे वो प्यार मांगना, ठीक है, क्योंकि उन्हें सुकून नहीं मिल रही है। लेकिन बाबू यहाँ पे पैसे की बात आ रही है। देखिए देखिए फाइटिंग एंड फाइनेंस को लेकर कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है आप लोग के बीच में। तो देखिए बार बार जो इंसान आपसे पैसा मांग रहा है, कुछ कमेंट में भी लिखा गया था कि किसी ने पैसा मांगा है नहीं तो वो रिश्ता नहीं चलाएगा। बाबू पैसे से रिश्ते नहीं चलते हैं, ठीक है। जो इंसान सिर्फ और सिर्फ आपसे पैसा ले रहा और धमकी दे रहा है कि मुझे पैसे दो तो ही मैं रिश्ता रखूंगा, तो इतना तो आपके मन में भी ये बातें आनी चाहिए कि ये रॉन्ग है, ये बिल्कुल गलत है। कोई भी रिश्ता ऐसे नहीं चलता, यानी कि आपकी वीकनेस है, आपकी कमजोरी है जो वो पकड़ रहा है या पकड़ रही है। तो किसी ने बोला कि कमेंट में लिखा कि इतना पैसा मांग रहा है, नहीं तो ये रिश्ता नहीं निभाएगा। बाबू पैसे से रिश्ते नहीं चलते बाबू, ठीक है। ये तो यूज एंड थ्रू वाली एनर्जी हो गई ना, गलत बात। ये सब आप अपने आप को बदलिए, ठीक है, आप अपने आप को बदलिए, इंडिपेंडेंट होइए खुद के लिए। आपको कौन नहीं रिस्पेक्ट करेगा, कौन नहीं प्यार करेगा। आप पैसे देंगे तो आप पैसे, प्यार को पैसे से खरीदेंगे क्या?
ठीक है? तो किसी ने लिखा था कि इतना हज़ार रुपया मांग रहा है तो ही मुझे प्यार देगा, नहीं तो नहीं देगा। ये क्या बात हुई? ये तो आपके मन की खुद की एनर्जी होनी चाहिए। ये तो आपकी थॉट्स होनी चाहिए। यानी कि आप वीकनेस हो, वो आपकी वीकनेस को पकड़ चुका है। तो देखिए, कुछ फाइनेंस को लेकर फाइटिंग भी हुई है या हो सकती है तो थोड़ा अवेयर रहिएगा। और ये आपको डिसीज़न लेना है, पैसे से प्यार नहीं होता है, ठीक है? तो याद रखिएगा, अपनी वैल्यू अपनी रिस्पेक्ट करें और ज़रूरत से ज़्यादा जो इंसान आपसे सिर्फ़ पैसे ले रहा है और आपके इमोशन से खिलवाड़ कर रहा है, वो वो चीज़ सही नहीं है। बिल्कुल सही नहीं है। उसको let go कीजिए, उन चीज़ से आप दूर रहिए, ठीक है? अपने लाइफ में खुशी मैनिफेस्ट कीजिए, अपने लाइफ में वो खुशी मैनिफेस्ट कीजिए जहाँ आप जी सकते हो, खुश रह सकते हो, ठीक है? जीवन को कहाँ नेक्स्ट लेवल लेकर जाना उसके बारे में सोचिए। तो कुछ व्यूअर्स फाइन, अगर आपने सपोर्ट नहीं किया तो उनसे फाइटिंग भी हो सकती है, ठीक है? तो ये चीज़ आप संभल लें, प्यार पैसे से नहीं खरीदा जाता। आप खुद ही सोच लो कि आपको बोला जा रहा है ऐसी बात, ठीक है, कि पैसा दोगे तो ही प्यार करूँगा या करूँगी, ये क्या बात हुई? यानी आप में कमजोरी है, आप अपनी कमजोरी को शो कर रहे हो, तो ये गलत बात है। आप सीख लीजिए, जान लीजिए, आप सुन रहे हो तो अच्छी बात है। आप माई स्टायरो पे हो या RayOfpeace69 पर हो, किसी में कमेंट में लिखा गया था मॉर्निंग के वीडियो में, सुबह सुबह की एनर्जी में, या किसी भी दोनों चैनल पे से, दोनों चैनल में किसी चैनल पे किसी ने लिखा था, ठीक है? तो ये रॉन्ग है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है? तो चलिए एनर्जी पे आती हूँ। इस सबके लिए, एक के लिए नहीं बोल रही हूँ, यहाँ जितने सारे व्यूवर्स हैं, अगर बार बार आप यही काम करते हो, पैसे देना पैसे देना, तो प्लीज अपने रिश्ते को बचाना है, अपने आप को बचाना है बाबू, तो प्लीज अपनी वैल्यू कीजिए। मैं इतना ही कहना चाहूंगी और कुछ नहीं, ठीक है? तो देखिए यहाँ आपके पर्सन को किसी से फाइटिंग हो सकती है, अगर आपने सपोर्ट नहीं किया, वो प्यार नहीं दिया या मनी से रिलेटेड कोई बात नहीं हुई, तो वो आपसे फाइट कर सकता है या कर सकती है, ठीक है? देखिए बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आना चाहते हैं, वो कहना चाहते हैं आप उनके शरीर का आधा हिस्सा हो, बट कहीं ना कहीं आप उनकी फीलिंग्स को नहीं समझ रहे हो, ऐसा वो फील करें, कंफ्यूजन क्लियर करना चाहते हैं। लेकिन यहाँ एक चीज है कि आपको एंजल वो जरूर बोले, क्योंकि आप उनके सपोर्ट सिस्टम हो, चाहे प्यार हो, इमोशंस हो, मेंटली हो, फिजिकली हो या फाइनेंशियली हो, आपने सपोर्ट किया है, इसलिए आप उनके एंजल हो। लेकिन कंफ्यूजन आज भी है, या आपकी तरफ दो चॉइस है या उनकी तरफ दो चॉइस है जिसमें कंफ्यूजन, या कैप्रिकॉर्न टॉरस वर्गो की एनर्जी, लिब्रा एक्वेरियस जेमिनाई की एनर्जी स्ट्रांग है, ठीक है? यहाँ पाइसेस कैंसर स्कॉर्पियो की एनर्जी है, कैप्रिकॉर्न टॉरस वर्गो की एनर्जी है, लगभग सारे साइन है, बट यहाँ पे प्यार भी दिख रहा है, चाहत भी दिख रही है, पैशनेट एनर्जी भी दिख रही है, ठीक है? लेकिन चीजें ठीक करनी होगी तो आप खुद को बदलिए। आपके पार्टनर पैशनेट न्यू स्टार्ट चाह रहे हैं और आपसे मिलना भी चाह रहे हैं, ठीक है? तो देखिए बहुत सारे व्यूअर्स मैंने आपको अवेयर कर दिया, फाइनेंशियली भी आपसे हेल्प लेना चाहते हैं, पीस और शांति चाहिए। आज की ये मैसेज कह रहा है पेरेंट्स इशू हैं, उनसे फाइटिंग हो रही है, लीगल इशू चल रही है, लेकिन ये कह रहे हैं मैं वफादार हूँ, मैं ईमानदार हूँ, मैं लॉयल्टी शो करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम नहीं हो तो कुछ भी नहीं। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर सेल्फिश हैं जो फाइनेंशियली सिर्फ फिजिकली एंड फाइनेंशियली सपोर्ट लेते हैं और आपको फाइट कर कर आपको ट्रिगर करते हैं, तो थोड़ा सा आप लोग अवेयर रहिए, ठीक है। तो यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर को हर चीज की जरूरत है, mentally and physically, physically and financially, ये तीन चीजों की जरूरत हो रही है। तो जिनके पार्टनर ऐसे हैं तो थोड़ा सा आप लोग अवेयर रहें, ठीक है। मिस कर रहे हैं, पेरेंट्स इशू फाइटिंग हो रही है आपके लिए, आपके पार्टनर लड़ रहे हैं, अगर कमिटमेंट मैरिज की बात है या आप दोनों के रहने की बात हो रही है या लीगल इशू चल रहा है, उससे रिलेटेड आपके पार्टनर फाइट कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन पैशनेट न्यू स्टार्ट चाह रहे हैं, लेकिन कुछ व्यूअर्स आपको अवेयर रहना है फाइनेंशियली भी एंड फिजिकली भी, ठीक है। आप अपने लाइफ को चेंज करें प्लीज, अपनी जिंदगी को मजाक ना बनाएं। दुनिया बड़ी जालिम है, दिल तोड़ के हंसती है। हम तुमसे जुदा होके मर जाएँगे रो रो के। ये किसी और का नहीं, ये रियल काउंटर पार्ट की आवाज की एनर्जी है, ठीक है। ये चीटर फ्रॉड की नहीं है, ठीक है। जो कार्मिक है सिर्फ आपको इस्तेमाल करते हैं, यूज करते हैं फाइनेंशियली एंड फिजिकली, तो प्लीज उनसे अवेयर रहिए। ये गाना उनके लिए नहीं, ये गाना काउंटर पार्ट के लिए है, अनकंडीशनल लव वाले के लिए है। सोचा था कभी दो दिल मिलकर न जुदा होंगे, किस्मत ने दिए धोखे, किस्मत ने दिए धोखे, हम तुमसे जुदा होके मर जाएँगे रो रो के। देखिए प्यार बहुत है मेरे बहुत सारे व्यूअर्स, काउंटर पार्ट की एनर्जी, पास्ट लाइफ कनेक्शन है, लेकिन कुछ मजबूरियाँ हैं, कुछ गलत फहमियाँ हैं, कुछ में दो चॉइस दो रास्ते हो सकते हैं, लेकिन इमोशंस स्ट्रांग है। मेरे कुछ व्यूअर्स भी बहुत परेशान हैं, आप उनको बहुत याद कर रहे हो। बाबू मैंने रात की वीडियो में बोली थी कि आप अपने ध्यान दो, अपने रिलेशनशिप को अच्छा करना चाहते हो तो पहले अपने आप को हील करो। देखो कुछ व्यूअर्स आपको, आपके पर्सन ने आपको हट किया है, थ्री ऑफ सोर्ड्स, कुछ व्यूअर्स की एनर्जी मुझे लग रहा है यहाँ पे, ठीक है।
इसलिए मैं कह रही हूँ बाबू, प्रकृति से थोड़ा जुड़ जाओ बाबू, अपने आप को हील करो प्लीज़। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, मैं समझ सकती हूँ कोई इंसान किसी की फीलिंग्स को नहीं समझता, दुनिया हर खिलवाड़ कर रही है ज़िंदगी से, लेकिन फिर आपको प्रकृति, अर्थ मदर ब्रह्मांड की शक्ति आपको बहुत प्यार करती है। तो प्लीज़ मैं कहना चाहूँगी कि आप अपने आप को हील ज़रूर करें, ठीक है। सोचा था कभी दो दिल मिलकर न जुदा होंगे, किस्मत ने दिए धोखे, किस्मत ने दिए धोखे। आप लोग के बीच में सेपरेशन है, ठीक है। यहाँ पे कोई फ्रॉड नहीं है, ये फ्रॉड वाली एनर्जी नहीं है, सेपरेशन वाली है, ठीक है। ये काउंटर पार्ट की एनर्जी है, ठीक है, अनकंडीशनल लव की एनर्जी है। लेकिन लेटर में जो भी आए बाबू, जिनके पार्टनर सिर्फ पैसे से प्यार करते हैं, फिजिकली होते हैं, उनसे आप डिस्टेंस मेंटेन करें, लाइफ पे चेंजेस लेकर आए, ठीक है। आपके पार्टनर सेपरेशन में हो, आप सेपरेशन में हो, दोनों एक दूसरे को याद करें, एक दूसरे को मिस कर रहे हो, ठीक है। हर हाल में ये पर्सन आपको चाहते हैं, जहाँ इन्हें पीस नहीं मिल रही। कैंडल सुन लीजिए आप ही, माफ़ी चाह रहे हैं। और ये पर्सन सोच सोच कर काफ़ी एंजाइटी और डिप्रेशन ले रहे हैं। खुशी और पीस नहीं है इनके ज़िंदगी में। ये वो पर्सन है जो ये गाना आप दोनों पर पूरी की पूरी मैच हो रही है। हम तुमसे जुदा होके मर जाएंगे रो रो के, सोचा था न कभी दो दिल मिलकर जुदा होंगे, किस्मत ने किए धोखे। भाई यहाँ पे आपके पार्टनर आपसे बेहद प्यार कर रहे हैं। यहाँ पे वो एनर्जी में कोई यहाँ पे चीटर मुझे नहीं दिख रहा, लेकिन लेटर में चीटर की एनर्जी थी। किसी ने आपके साथ आपको परेशान किया है, आपको हर्ट किया है। हो सकता है बाबू कि वो कार्मिक हो, किसी ने अगर आपको चोट पहुंचाई है, हो सकता है कि वो कार्मिक हो, वो आपका सोलमेट ना हो, ये भी हो सकता है ना, ठीक है। वो मतलब से आपसे आता है या आती है, जुड़ता है या जुड़ती है, चला जाता है या चली जाती है, ठीक है। लेकिन हो सकता है कि आपको उसने दिल तोड़ा है और आप टूट रहे हो, रो रहे हो, तड़प रहे हो, लेकिन आप कितने खूबसूरत हो कभी आपने देखा है? आप मेल हो या फीमेल हो, आप अपने दिल को तोड़ रहे हो, लेकिन अपने टैलेंट को, अपनी खूबसूरती को देख रहे हो क्या आप कितने खूबसूरत हो?
आप कितने खूबसूरत लोग आपको कितना पसंद करते हैं। हो सकता है इस खूबसूरती से लोग जलते भी हों कि आपके पास सब कुछ है, ठीक है? तो यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स मुझे लग रहा है कि आप पेन में हो बार बार आपको एक ही चीज़ दिखाई दे रही सेपरेशन में कि आपके पार्टनर ने आपका दिल तोड़ा। लेकिन देखिए बाबू, हो सकता है कि ये आपका सोलमेट ना हो। देखिए, आप अपने दिमाग में रखिए, क्योंकि एट ऑफ़ सोर्ड्स की एनर्जी मेरे बहुत सारी बस इस स्टक वाली एनर्जी में, लेकिन आपको निकलना है, अपने अंदर ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आना है। बटरफ्लाई क्या करती है? एक ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आना, चेंज लेकर आना, अपने जीवन में एक नई शुरुआत करना, ठीक है? तो आपके पार्टनर आपसे माफ़ी मांगना चाहते, आपकी यादों में हैं। यहाँ क्या दिख रहा है? क्या आपके पार्टनर के लाइफ में कोई तीसरा पर्सन तो है? ठीक है? या फिर हो सकता है कि आपको ऐसा पता चला हो कि आपके पार्टनर किसी और के साथ इंगेज हैं, तो कुछ वर्ष मुझे लग रहा है आप सेपरेशन में हो, ठीक है? तो बाबू आपको सेपरेशन से निकलना है, लेकिन तीसरा पर्सन तो है। अगर इस पर्सन ने किसी तीसरे के लिए आपसे मुंह फेरा है, अगर आपके आप लोग के बीच में सेपरेशन है, तो आज ये पर्सन की शांति कहाँ है? Nine of swords and four of swords, शांति कहाँ है? पीस कहाँ है? कहीं है? नहीं है। ये थर्ड पार्टी जो भी है वहां पे उनकी नहीं बन रही है, उनको भी, उनका भी दिल टूटा है। उनके लाइफ में बहुत कलह कलेश, रोना धोना, फाइटिंग, झगड़े चल रहे हैं, ठीक है? और ये पर्सन को पीस नहीं, शांति नहीं, वो आपको याद करें, वो रिग्रेट फील करें, वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, थोड़ा इनसिक्योर है, क्योंकि इनको लग रहा है आपसे जब से ये दूर, मतलब डिस्टेंस मेंटेन किया, इनके लाइफ की प्रेशर बढ़ती जा रही है। ये दुख दर्द कम नहीं हो रहा, और तो और बढ़ती जा रही है। कब तक ठीक होगी और कैसे ठीक होगी ये खुद नहीं समझ पा रहे हैं, और ये आपकी जिंदगी में वापस आना चाहते हैं। आपका रिश्ता बहुत अलग है, आपके पर्सन ये खुद सोच रहे हैं, क्योंकि उस you are my other half की एनर्जी है, तो इसमें द लवर्स की एनर्जी है। आपका रिश्ता अलग है, बहुत ही अलग है। वो जैसा फील कर रहे हैं वो सिर्फ अनुभव करें, और ये चीज खिंचाव कर रहा है जुड़ने के लिए, इस रिश्ते में बंधने के लिए। आपको छोड़ना नहीं चाहते हैं, आपसे जुड़ना चाहते हैं। आप नहीं जुड़ रहे हो तो दुखी, उदास है और बहुत ज़्यादा health issue, depression, over thinking, stress वाली एनर्जी है। इस रिश्ते को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, कहीं दूर निकल जाएं, चलो कहीं दूर निकल जाएं। तो आपके पार्टनर की ये प्लानिंग भी है।
आपके पार्टनर को मन नहीं लग रहा, उन्हें आपका साथ और प्यार चाहिए। कुछ आपका बदला हुआ रूप उनको भले ही ट्रिगर कर रहा है, उन्हें भी ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के बीच में ना कोई तीसरा पर्सन एंट्री हुआ है, उन्हें भी लग रहा है, आपके पार्टनर को भी लग रहा है कि आप दोनों के बीच में कोई तीसरा पर्सन एंट्री हुआ है, आप में बदलाव आया है। कुछ व्यूअर्स आप बिंदास हो और कुछ व्यूअर्स आप स्टक की एनर्जी में हो। तो भाई ये कलेक्टिव रीडिंग होती है, इसलिए मैं गाइड कर देती हूँ कि कुछ व्यूअर्स स्टक में एनर्जी में हो, सेपरेशन में हो और पेन में हो, ठीक है। तो कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर भी सेपरेशन में है, दर्द में है, पेन में है। कुछ लोग सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर के लाइफ में थर्ड पार्टी इशू हुआ और आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि आपके लाइफ में कोई थर्ड पार्टी पर्सन एंट्री हुआ है, और इस वजह से दोनों तरफ स्ट्रेस है। कुछ व्यूअर्स दोनों तरफ स्ट्रेस है, लेकिन कुछ व्यूअर्स आप बिंदास हो, एकदम फन मस्ती मजा, खुश रहना, अपने लाइफ पर फोकस करना, खुद के लिए जीना। कुछ व्यूअर्स आप बिंदास हो, ठीक है, आपने अपने अंदर बहुत ज्यादा बदलाव लेकर आया है, लेकिन कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपको भुला नहीं पा रहे हैं। आपकी खूबसूरती, आपका नेचर, आपका स्वभाव, उन्हें आप चाहिए। ये सेपरेशन उनको तोड़ रहा है, ये सेपरेशन उनको ट्रिगर कर रहा है, ये सेपरेशन उनको बहुत चीजें याद दिला रहा है और इनसिक्योर भी है ये। लेकिन ये कोशिश करें आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, आपको ऑफर करने की सोच रहे हैं, ठीक है, आपसे मिलने की तैयारी करें, आपकी तरफ बढ़ने की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आपको ऑफर करना चाहते हैं, आपको भुला नहीं पा रहे, भले ही आपके पास किसी चीज की कमी ना हो, लेकिन वो प्यार देना चाहते हैं। एक टाइम था कि आप उनसे सिर्फ प्यार मांग रहे थे, आज आपके पर्सन कह रहे क्या तुम्हारे पास सब कुछ है, लेकिन मैं तुम्हें प्यार देना चाहता हूँ, तुम मेरी जिंदगी में वापस आ जाओ, जो भी गुस्सा नाराजगी उसे भूल जाओ, क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा बेचैनी और तड़प हो रही है, अंदर से टूट रहा, बहुत प्रेशर है, मुझे खुशी नहीं मिल रही, मुझे पीस नहीं, वो प्यार नहीं मिल रहा, और मैं सोच सोच के काफी स्ट्रेस ले रहा हूं, मैं माफी भी मांगना चाहता हूं तुमसे, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारी रिस्पेक्ट करता हूं, मैं तुम्हें प्यार करता हूं, मैं तुम्हें ऑफर करना चाहता हूं, क्या तुम मुझे प्यार करती हो? ऐसा आपके पर्सन पूछना चाहते हैं। वो आपको चाहते हैं, अनकंडीशनल लव फील कर रहे हैं, बैलेंस लाना चाहते हैं, कॉम्प्रोमाइज की एनर्जी है, लेकिन ये भी पूछना चाहते हैं कि क्या तुम्हारे दिल में मेरे लिए जगह है, क्या तुम मुझे प्यार करते हो? मतलब कि इनके प्यार के इमोशंस को, दर्द को, तकलीफ को आप फील कर रहे हो। तो आपके पार्टनर की एनर्जी जो है इस वक्त सेपरेशन है, एंडिंग चाह रहे हैं, न्यू बिगिनिंग चाह रहे हैं, पैशनेट है आपके लिए और रियूनियन चाह रहे हैं, सेपरेशन को एंड करना चाहते हैं, थर्ड पार्टी के साथ भी नहीं बन रही, झगड़े, फाइटिंग, स्ट्रेस, कलेश चल रहा है और इन्हें एंजाइटी हो रही है। ये पर्सन आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, ये पर्सन आपकी तरफ ट्रैवल करना चाहते हैं और सेपरेशन को एंड करना चाहते हैं।
आपकी रिस्पेक्ट बढ़ रही है और ये आपके लिए बहुत लॉयल हैं, आपकी तरफ बढ़ने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन ये पर्सन बहुत ज़्यादा आपके साथ बिंदास एंजॉय करना चाहता है। मतलब आगे पीछे कोई चिंता ना हो, बेफिक्र हो और आपके साथ थोड़ा घूमे फिरे और टाइम स्पेंड करें और बहुत सारा वो आपसे प्यार करें। वो वाली वाइब्रेशन है आपके पार्टनर की, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स मैंने गाइड कर दिया कि कुछ अगर आपके साथ धोखा चीट हो रहा है पैसे से रिलेटेड बाबू, तो उसको लेट गो कीजिए बाबू, लाइफ में चेंजेस लेके आई। हो सकता है वो आपका सोलमेट ना हो, वो हो सकता है वो आपका कार्मिक हो, ये भी हो सकता, चाहे जो कोई भी हो, लेकिन यहाँ आपको डिसीजन लेना है। पैसे से प्यार नहीं खरीदा जाता, यानी कि आपकी कोई कमजोरी, उस कमजोरी पर काम करना है, ठीक है, और लाइफ में आगे बढ़ना है, ठीक है। अगर आप खुद पर फोकस करोगे, आप खुद से प्यार करोगे, लोग अपने आप आपका प्यार करने वाला आपकी तरफ खींचा चला आएगा, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूवर्स जी जिनको ये गाइडेंस मिली है, सबको अगर मिल रही है तो सब गाइडेंस को फॉलो करें, ठीक है। हाँ, किसी की हेल्प पढ़ाई से रिलेटेड हो रही है, करियर से रिलेटेड हो रही है, उससे रिलेटेड आप हेल्प कर सकते हो। बार बार इतने बड़े बड़े रकम देना और धमकी देना, ये चीज गलत होता है। प्यार में पैसे नहीं, फिजिकली नहीं, फिजिकली बहुत ज्यादा नहीं और पैसे नहीं। जहां फिजिकली बहुत होना और पैसा होना, वहां प्यार हो ही नहीं सकता, ठीक है। वो प्यार हो ही नहीं सकता। आखिरकार वो धोखा चीट देना ही है, दूर भागना ही है, उससे आप लोग को बचना है, ठीक है। आपके सोलमेट हैं, आपके कार्मिक हैं, जो भी हो बाबू, आप स्ट्रांग डिसीजन लीजिए। जिनके लिए गाइडेंस मैं दे रही हूँ उनको आप फॉलो कीजिए, ठीक है। तो बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके बिना अकेला फील कर रहे हैं, एक नई शुरुआत होने वाली है, डेथ की एनर्जी है, द लवर्स, और सेपरेशन एंड करना चाहते हैं, माफी मांगना चाहते हैं, उन्होंने आपका दिल तोड़ा है, वो खुश नहीं है, लेकिन जो मेरे व्यूअर्स सेपरेशन में है बाबू, वो भी आपके पर्सन खुश नहीं है, तो आप अपने ऊपर काम करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो ये है जी आज सुबह की एनर्जी आपके पार्टनर की, ठीक है। और वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्यार दीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और अपना ध्यान रखें। God bless you and thank you.